सफलता के दो रास्ते हैं और ये बिल्कुल प्रैक्टिकली मैं आपको बात बता रहा हूँ। आप भी सुन के हैरान रह जाएँगे कि ये दो रास्ते हैं। देखो, बहुत सारे लोग सेल्स इंडस्ट्री में ये सोच के आते हैं कि हमें एक टॉप लेवल की कंपनी मिल जाए या ऐसी कंपनी मिल जाए जिसका ब्रांड नेम हो, जिसका एडवर्टीजमेंट आता हो। उससे क्या होगा कि हम सेल्स को आसानी से कर पाएँगे, टारगेट भी आसानी से पूरा करेंगे, साथ ही साथ अच्छी कंपनी होगी, यानी कि ब्रांडेड नामी कंपनी होगी, तो हमें एक अच्छा पेमेंट भी मिल जाएगा। लेकिन उस नामी कंपनी के चक्कर में काफी सारे लोग कम सैलरी में ही अपना जीवन गुजार देते हैं और उन्हें वो नामी कंपनी नहीं मिलती, क्योंकि हर एक व्यक्ति की जो ड्रीम कंपनी होती है, नामी कंपनी होती है, जिनका उन्होंने बचपन में नाम सुना होता है या किसी से सुन लिया होता है कि वहाँ पर स्टाफ बहुत अच्छा है, प्रोडक्ट बहुत अच्छे बिकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर बहुत अच्छे हैं, तो ऐसी 10-12 कंपनियाँ हमारे दिमाग में छप जाती हैं जिनका हम नाम जानते हैं और हम इन्हीं कंपनियों के इर्द गिर्द अपनी इंटरव्यू की तैयारी करते हैं और अधिकतर टाइम हमारा इन्हीं की वैकेंसी देखने में जाता है या इंतजार करने में चला जाता है, इनके लोगों से जान पहचान करने में चला जाता है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरी तरह के लोग वो होते हैं जो ये सपना लेके आते हैं कि हमें एक अच्छी सैलरी पैकेज चाहिए, हमारी लाइफ स्टाइल अच्छी होनी चाहिए। देखो, कंपनी की लाइफ स्टाइल अच्छी है, उससे हमें क्या करना, हमें अपनी लाइफ स्टाइल अच्छी करनी है। हम मेहनत करेंगे तो उसका हमें फ्रूट भी मिलना चाहिए। अब ऐसे लोग क्या करते हैं, ऐसे लोगों के पास 10 कंपनी नहीं होती, ऐसे लोग ब्रॉड माइंडेड के होते हैं और बहुत सारे एंगल से सोचते हैं। उनके सामने हजारों कंपनी होती है सेल्स की, सेम फील्ड की। अब वो क्या करते हैं कि उन्हें एक अच्छी कंपनी की तलाश होती है, ना कि एक अच्छे ब्रांड नेम की और एस्टेब्लिश कंपनी की। एक अच्छी कंपनी न्यू लॉन्च कंपनी भी हो सकती है, छोटी कंपनी भी हो सकती है, हो सके तो वो एक डिस्ट्रिक्ट में ही काम करती हो, वहीं फेमस हो, दो डिस्ट्रिक्ट में ही काम करती हो। एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी भी हो सकती है और बड़ी लाला कंपनी भी हो सकती है। अब ऐसे लोग जो होते हैं वो कई एंगल से तैयारी करते हैं। उनके टारगेट में ये सभी कंपनियाँ होती हैं कि हमें किसी तरह से ये तीस हजार रुपए जो सैलरी पैकेज है इसको लेना है, साठ हजार सैलरी पैकेज है इसको लेना है, एएसएम बनना है, चाहे इनमें से कोई भी कंपनी मिल जाए। अब ऐसे लोग मैंने जो मार्केट में एनालाइज किया, देखो मैं डेटा जो बोलता है, मतलब जो गूगल में बहुत सारा डेटा पड़ा हुआ है, ऐसी जब रिपोर्टें आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, और कुछ अपने एक्सपीरियंस से। तो जो डेटा मैंने देखा है और जो मेरे एक्सपीरियंस से जो लोग मेरे जीवन में मिले हैं, मैंने ये देखा है कि जो ब्रॉड माइंडेड वाले लोग हैं, जिनको अपनी लाइफ अच्छी करनी है, कंपनियाँ, ऐसा नहीं है कम नंबर नहीं है उनके पास, उनके पास ये है कि ये फूड लाइन की इतनी कंपनियाँ हैं, इसमें से किसी भी कंपनी में अपने को जाना है।
तो ऐसे लोग मैंने देखा है <clears throat> तो ऐसे लोग मैंने देखा है कि सफलता की सीढ़ी जल्दी चढ़ते हैं, क्योंकि उनके मन में वो दस कंपनियाँ नहीं चल रही होती, उनके मन में ये होता है कि ये इन कंपनियों, इन हज़ार कंपनियों में से मेरा किसी में भी हो जाए। वो फिर क्या करते हैं, जब उनके मन में कंपनी नहीं होती तो वो अपने उस इंटरव्यू स्किल्स को सुधारते हैं, कम्युनिकेशन को सुधारते हैं, अपनी जो सेल्स की रणनीति है उसको नया नया और भी इंप्रूव करते हैं, क्योंकि जिस कंपनी में है वहाँ पर भी करके वो उसको टेस्ट करते हैं, वहाँ पे भी परफॉर्म करते हैं, तो उनको पता चल जाता है कि हाँ ये सेल्स टेक्निक बहुत अच्छी है, मेरी स्किल्स है और मैं इसको किसी भी कंपनी में जाके अप्लाई करूँगा तो ये बिल्कुल काम करेगी। तो कॉन्फिडेंस हाई रहता है। अब ऐसे लोग क्या होता है कि भले वो दस ड्रीम कंपनी में ना जा पाए, वो हज़ार में से एक कंपनी चुन लेते हैं और उसमें भी अच्छी सैलरी मिल जाती है। जब अच्छी सैलरी मिलती है तो हमारा रहन सहन अच्छा होता है और हमारे विचार भी अच्छे होते हैं। फिर धीरे धीरे लाइफ में ग्रोथ पाता जाता है। अब मैं एक छोटी सी बात बताऊँ कि अगर मैं शुरुआत में जब आया था तो मैंने हिंदुस्तान लीवर और पीएनजी में काम करने के लिए एड़ी चोटी का जोड़ लगा दिया था। ऐसा नहीं है कि उसमें बहुत बड़ी पोजीशन, उसमें जो सबसे नीचे वाली जो टीम होती है मुझे उसमें घुसना था। लेकिन कुछ दिनों तक मैंने उसको ट्राई किया और जब मैं नहीं घुस पाया तो फिर मैंने अपना ब्रॉड माइंडेड वाला दिमाग खोला और मैं उस तरह से सोचने लगा। क्योंकि शुरुआत में क्या होता है, हिंदुस्तान लीवर पीएनजी में बहुत अट्रैक्शन होता है कि इनके प्रोडक्ट तो बिकते हैं, केवल आप दुकान पे जाके खड़े हो जाओ, ऑर्डर मिलता है, ऑर्डर मिलना ही मिलना है, आपको टाइम से बस बीट में जाना पड़ेगा, शाम को ऑर्डर देना है, इंसेंटिव अच्छा मिलता है, बड़ी कंपनी का लेबल है, टाइम से सैलरी आती है, मार्केट में इज़्ज़त है, हर छोटी कंपनी इनको लेना चाहती है। तो ये मैं भी चाहता था, मैं भी इस जाल में था। जब तक मैंने दो तीन कंपनियों के बारे में सोचा, तीन चार कंपनियों के बारे में सोचा, मुझे कोई भी सफलता हासिल नहीं हुई। यहाँ तक कि वो कंपनी क्या छोड़ो, उससे जो गई गुजरी कंपनी थी वहाँ पर भी जॉब लेने में पापड़ बेलना पड़ता था। लेकिन जब मैं मैंने इन सब कंपनियों को साइडलाइन कर दिया और मैंने कहा कि, कि मुझे फ़ूड लाइन की कोई भी कंपनी चलेगी जो मुझे सेल्स ऑफिसर में इतना पैकेज देगी, मेरा अच्छी तरह से गुजारा हो, वहाँ पर मैं ये चीज़ें सीख पाऊँ, मुझे इस तरह की वहाँ पर टेरिटरी मिले, इतने डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाएँ। जब मैंने इस पर फोकस किया, कंपनियों पर फोकस नहीं किया, तो इसके लिए मुझे क्या करना था, मुझे इंटरव्यू देना था, इंटरव्यू पे इंटरव्यू देना था।